नमस्ते, मैं हूँ acharya pratishtha. स्वागत है आपका इस दो हफ्ते के bharat yoga special programme health mantra में, जहाँ पर प्रतिदिन हम आपको एक नया हेल्थ मंत्र, एक स्वास्थ्य मंत्र दे रहे हैं और आप उसे अपना रहे हैं। शाम को हमें अपना फीडबैक भी दे रहे हैं। आज का हेल्थ मंत्र है अपना खाना स्वयं बनाएं। आप कहेंगे ये तो acharya जी बहुत ही मुश्किल काम है, दिस इज़ रियली टफ। बिल्कुल मुश्किल नहीं है, आप प्रयास तो करें, आप कोशिश तो करें। देखिए, जब हम अपने लिए स्वयं भोजन बनाते हैं तो वो शारीरिक और मानसिक दोनों हेल्थ के दृष्टिकोण से बहुत बहुत लाभकारी होता है। पहली चीज़, आपको पता है कि आप उसमें क्या डाल रहे हैं, कितना ऑयल डाल रहे हैं, कितना जो है हेल्थ हेल्दी चीज़ें डाल रहे हैं और उसको कितना कुक कर रहे हैं, ओवर कुक्ड तो नहीं है, ओवर ऑयली तो नहीं है। और दूसरी चीज़, आप जब अपने लिए स्वयं बनाते हैं तो उसका भाव ही डिफरेंट होता है। Unfortunately, this tradition of cooking food at home is somewhere getting vanished. और uh, कुछ वर्ष पूर्व मैं एक देश में थी और हमने वहाँ जिस घर में हम ठहरे हुए थे, हमने कहा यहाँ तो किचन ही नहीं है, इत, इत, इतनी ज़रा सी किचन। तो उन्होंने कहा हाँ तो गुरु जी, who cooks food at home, we all eat out. So I have been to so many countries where I have seen that cooking at home has become, you know, an old story and people don't cook at home. और जब वो भारत को देखते हैं तो उन्हें लगता है वाह, भारत में अभी भी लोग खुद खाना बनाते हैं। और हम हमेशा कहते हैं कि अगर आपके, आपको अपने कल्चर को, अपनी संस्कृति को प्रिजर्व करना है तो ये बहुत आवश्यक है कि आप अपने क्लासिकल डांसेस को, योग को, क्लासिकल फॉर्म्स को, भाषा को और अपने भोजन को प्रिजर्व करके रखें। जब तक आपका लोकल फूड आप प्रिजर्व करके नहीं रखेंगे तब तक आपकी संस्कृति प्रिजर्व नहीं होगी। और वही कारण है कि हम देख रहे हैं कि हमारे जो आगे की जनरेशन हैं, they are more inclined towards western foods rather than eating our own traditional foods, क्योंकि घर पर हमने वो ट्रेडिशनल फूड्स बनाने ही बंद कर दिए। Cooking is a beautiful art and it is not a time consuming art. This is very unfortunate that this has become a very, you know, uh, what I call a, so, uh, symbol of being high class, saying that I don't know cooking, या हमें cooking नहीं आती है, हमको खाना बनाना नहीं आता है। ये, ये video सिर्फ महिलाओं के लिए नहीं है, ये महिलाओं के लिए और हमारे पुरुष भाइयों के लिए भी है कि खाना बनाना महिलाओं और पुरुषों दोनों को आना चाहिए। Cooking is a beautiful art and I know a lot of amazing men who cook amazingly tasty food और उन्हें अपने ऊपर गर्व होना चाहिए कि वो इतना अच्छा भोजन बना लेते हैं। तो चाहे महिलाएं हैं या पुरुष, आप खाना बनाना सीखें अगर आपको नहीं आता है, और घर पर खाना बनाएं, स्वयं बनाएं। It takes only half an hour, आधा घंटा सिर्फ आप अपनी cooking को देंगे, आप स्वयं भोजन बनाएंगे और फिर पूरा दिन आप देखेंगे कि आप कितने हेल्दी रह सकेंगे। तो आज का स्वास्थ्य मंत्र कि आज आप घर पर बना भोजन करेंगे, आप खुद अपना खाना बनाएंगे, चाहे महिलाएं हैं या पुरुष, और स्वयं अपने हाथ से बना हुआ सादा simple highly nutritious and healthy food खाएंगे। और शाम को हमको अपने हमारे कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइएगा कि आज का हेल्थ मंत्र अपना करके आपको कैसा लगा।